मौंशुन सत्र में आप सबका स्वागत है सावन का पवित्र मास चल रहा है और इस बार तो डबल सावन है और इसलिए सावन की अवधी भी जड़ा ज़्यादा है और सावन मास पवित्र संकल्प के लिए पवित्र कारियों के लिए बहाती उत्तम माना जाता है और आज जब लोगतंत्र के मंदीर में इस सावन के पवित्र मास में मिल रहे हैं तो ये लोगतंत्र का मंदीर ऐसे अनेक पवित्र कारियों करने के लिए इससे बड़ा उत्तम अवसर नहीं हो सकता है मुझे विश्वास है कि सभी मान्य सावसद मिल करके इस सत्र का जनहित्म सरबाधीक उप्योग करेंगे संसद की जो जिम्मेवारी हैं और संसद में हर संसद की जो जिम्मेवारी हैं ऐसे अनेक कानूनों का बनाना उसकी विस्तार से चर्चा करना बहुत ही आवश्यक है और चर्चा जितनी ज्यादा होती है उतना जनहित्मे दूर गामी परणाम देने वाले अच्छे निर्णे होते हैं सदन में जो मान्य सावसद आते हैं वो धर्ती से जुड़े हुए होते हैं जनता के दुख दर्त को समझने वाले होते हैं और इसलिए जब चर्चा होती है आफये हैं तो उनकी तरफ से जो विचार आते हैं वो जडों से जुड़े हुए विचार आते हैं और इसलिए चर्चा तो सम्रों होती हैं निर्णे भी ससक्त होते हैं, परणामकारी होते हैं, और इसलिए मैं सभी राजनितिक दलों को, सभी मानने साउसदों को, इस सत्र का भरपूर उप्योग करके, जन हित के कामों को हम आगे बढ़ाएं, यह सत्र अनेक रुप से महत्वका भी है, क्योंकि इस सत्र में, जो बिल आये जा रहे हैं, वो सीधे सीधे जनता के हितों से जुड़े हुए हैं, हमारी युवापीडी, जो पूरी तरह, डिजिटल वर्ल्ड के साथ, एक प्रकारते नेत्रुत्व कर रही हैं, उस समय देटा प्रोटेक्शन बिल, देश के हर नागरी को एक नाया विश्वास देने वाला बिल है, और विश्व में भारत की प्रतिष्ठा बगाने वाला बिल है, उसी प्रकारते, नेस्टनल रिसर्च फाउंडेशन, ये भी लेनारेप, नई शिक्षानिती के संदर्प में एक बहुत बड़ा एहम कदम है, और इसका उप्योग, अनुसंदान को बड़ लेना, इनुवेशन को बल देना, रिसर्च को बल देना, और हमारी हुआ पीड़ी, जो विश्व के अंदर, नए उपक्रमों के द्वारा, विश्व का नेत्रुत्व करना का सामर्त रखती हैं, उनके लिए बड़ा आउसर दे करके आ रही हैं। जन्विश्वास बिल, सामान ने मानवी के परती भरोसा करना, अन्यक कानूनों को डिक्रिमिलेज करना, इस मुहिम को आगे बढ़ाने वाला इबिल, उसी प्रकार से, जो पुराने कानून है, उनको खतम करने के लिए भी, एक बिल में प्रावधान किया जा रहा हैं। हमारे यहां सदियों से एक परंपरा रही है, कि जब विबाद हो, तो समवात से सुल जाये जाए। मिडियोशन की परंपर हमारे देश की बहुत सद्य पुरानी है उसको अब कानूनी आधार देते हुए मिडियोशन दिल आने के दिशा में इस सत्र का बहुत बड़ा उप्योग है जो अनेक विवादों से सामान्य से सामान्य मानवी से ले करके असामान्य संजोगों को भी मिल बैठकर के सुल जाने का एक मजबूत दीव बढ़ाएगा इसी प्रकार से डेंटल मिशन को लेकर के एक बिल जो हमारे डेंटल कॉलेजिस के लेकर मेडिकल के छात्रों के लिए एक नई विवस्ता को आकार देगा ऐसे अनेक महत्वपूर्बील इस बार इस सत्रमे सउनसज में आ रहे हैं तब ये जन हितके हैं ये युवा हितके हैं ये भारत के उजवल भविश्य के लिए हैं मुझे भिश्वास है कि सदन में गंभीरता पुर्वगिन बिलों पर चर्चा करके हम बहुत तेजी से राष्ट हित के महत्वपूर्ब कदमों को आगे बढ़ाएंगे साथियों आज जब मैं आपके बीच आया हूँ इस लोकतंत्र के मंदीर के पास खड़ा हूँ तब मेरा रदय पीड़ा से भरा हुआ है क्रोद से भरा हुआ है मणिपूर की जो घटना सामने आई है किसी भी सब्ब्र समाज के लिए यह शर्मसार करने वाली घटना है पाप करने वाले गुना करने वाले कितने हैं कौन है वो अपनी जगापे है लेकिन बेज्जती पुरे देश की हो रही हैं एक सो चालिस करोर देशवाचियों को सर्मसार होना पड़ रहा है मैं सभी मुख मंत्रियों से आगरे करता हूं कि वे अपने राज में कानून व्यवस्ता को और मजबूत करें खास करके हमारी माता और बहनों की रक्षा के लिए कठोर से कठोर कदम उठाएं गटना चाहे राजस्तान की हो जटना चाहे चत्रिश गट की हो गटना चाहे मनिपूर की हो इस दोश में हिंदुस्तान के किसी भी कौने में किसी भी की राज्य सरकार में राज नितिक वाद विवाद से उपर उठ करके कानून ववस्था का महत्माएं नारी का सम्मान और मैं देश वाजियों को भी स्वाद दिलाना चाहता हूं किसी भी गुलेकार को बख्षा नहीं जाएगा कानून अपनी पूरी शक्ती से पूरी सक्ती से एक के बाद एक कदम उठाएगा मनिपूर के इन बेटियों के साथ जो हुआ है इसको कभी मापने किया जा सकता है बहुत भाद धन्यवाद दोस्तों